Hello students, in this lecture we will study quick sort. Quick sort एक ऐसी एल्गोरिथम है जो डिवाइड एंड कॉन्कर स्ट्रेटेजी पर वर्क करती है। Bubble sort, selection sort और insertion sort जो एल्गोरिथम हमने पहले पढ़ी हुई हैं, इनसे ज़्यादा एफिशिएंट क्विक सॉर्ट होती है। ओके, तो क्विक सॉर्ट कैसे वर्क करती है हम समझते हैं इसको एक एग्जाम्पल से। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक अरे लिया हुआ है। इस अरे में मैं पहला एलिमेंट उठाऊंगा, एक पहला एलिमेंट उठाऊंगा और इसको कुछ इस तरीके से कुछ ऐसी लोकेशन पर मैं प्लेस करूंगा जहां पर लेफ्ट हैंड साइड में सारे के सारे एलिमेंट्स क्या आ जाएं, उससे छोटे आ जाएं, है ना, और राइट हैंड साइड में सारे के सारे एलिमेंट क्या आ जाएं, उससे बड़े आ जाएं। जैसे मैं करके बताता हूं आपको, मैं इस एरे को दोबारा से बनाता हूं और एक प्रोसेस करता हूं। इसमें क्या प्रोसेस करता हूं कि मैं फर्स्ट एलिमेंट को उसके करेक्ट प्लेस पर पुट कर देता हूं। ओके, इसके करेक्ट प्लेस पर पुट कर देता हूं। जैसे यहाँ पर क्या है, ट्वेंटी सेवन से पहले सारे के सारे छोटे आने चाहिए, छोटे एलिमेंट्स, यानी टेन से छोटा है, एटीन से छोटा है, ट्वेंटी फाइव इससे छोटा है। ओके, अब बीच में क्या आना चाहिए, ट्वेंटी सेवन आना चाहिए, ट्वेंटी सेवन हो गया। ओके, फिर ट्वेंटी सेवन के बाद में कौन कौन से बड़े एलिमेंट है, थर्टी सिक्स बड़ा है उससे और फोर्टी फाइव बड़ा है। इस तरीके से देखिए इस फर्स्ट एलिमेंट यानी ट्वेंटी सेवन सेवन को जब मैंने करेक्ट प्लेस पर रखा इसके, ओके, असेंडिंग ऑर्डर में, कि भाई ट्वेंटी सेवन से छोटे एलिमेंट सारे के सारे लेफ्ट हैंड साइड में आ जाए और इससे बड़े एलिमेंट राइट हैंड, सॉरी छोटे एलिमेंट सारे लेफ्ट हैंड साइड में आ जाए और बड़े एलिमेंट्स राइट हैंड साइड में आ जाए। ओके, तो उस कंडीशन में ये ये जो पूरा अरे था ये दो पार्ट में ब्रेक हो गया, ये दो पार्ट में ब्रेक हो गया। तो एक सब पार्ट इसका ये बना, एक सब पार्ट ये बना और 27 अपने करेक्ट प्लेस पर पहुंच गया। ये यहीं पर ही होना चाहिए। ओके, तो अब क्या करेंगे, सेम प्रोसेस जो प्रोसेस मैंने इस पूरे अरे के साथ अप्लाई की वही मैं इन दो अरे के साथ अप्लाई करूंगा। इस सब पार्ट में देखिए 10 को उठाया, मैं 10 के इसके ऐसे प्लेस पर रखूंगा इसको 10 को कि उसके लेफ्ट हैंड साइड में स्मॉलर एलिमेंट होने चाहिए और राइट हैंड साइड में सारे के सारे इससे ग्रेटर एलिमेंट्स होने चाहिए। तो यहाँ पर देखिए टेन, टेन के राइट हैंड साइड में 18 और 25 है, यानी कि ये बिल्कुल करेक्ट प्लेस पर है, ये अपने प्लेस पर मैंने इसको रख दिया एज इट इज। ठीक है, और एक और बात समझिएगा कि ये जो एलिमेंट है जिसको मैं सेलेक्ट करके उसके करेक्ट प्लेस पर रखता हूं, इसको मैं नाम देता हूं पाइवोट एलिमेंट। ओके, क्या कहते हैं इसे हम, पाइवोट एलिमेंट। तो ये जो पाइवोट एलिमेंट है हम सेलेक्ट करते हैं, तो पाइवोट एलिमेंट मैंने सेलेक्ट किया यहाँ पर 10, इसको मैंने इसके प्लेस पर रखने की कोशिश की तो देखिएगा बिल्कुल करेक्ट प्लेस पर ऑलरेडी रखा हुआ है, क्योंकि 18 और 25 इससे बड़े हैं।
ओके, नाउ लेफ्ट हैंड वाले पार्ट में आते हैं। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर मैंने 36 को पाइवोट एलिमेंट सेलेक्ट किया और 36 देखिएगा आप, 36 से बड़ा है 45, है ना, तो राइट हैंड साइड में 45 है, यानी ये भी अपनी करेक्ट पोजीशन पे रखा हुआ है। गॉट इट। तो देखिए अब हम देखेंगे कि एट ये जो ट्वेंटी टेन है, ये 10 इसको लेफ्ट हैंड साइड वाला जो सब पार्ट था इसको दो पार्ट में ब्रेक कर देगा, इसको दो पार्ट में ब्रेक कर देगा। देखिए एक तो ये वाला पार्ट और इसके लेफ्ट हैंड साइड में कोई भी पार्ट नहीं है तो कोई भी पार्ट नहीं होगा, तो केवल क्या बचा, केवल एक ही यहाँ पर एलिमेंट बचा। गॉट इट। नाउ इसको देखिएगा, यहाँ पर ये 36 के बाद में केवल एक एलिमेंट बचा और एक एलिमेंट जिस भी पार्ट में होता है वो ऑलरेडी सॉर्टेड होता है, तो इसको मुझे सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, केवल यहाँ पर मेरे को कंसिडर करने की ज़रूरत होगी जो मैंने प्रोसेस पहले इस पूरे एरे पर अप्लाई की थी। तो इस सब पार्ट में मैं फिर से क्या करूंगा, 18 को फिर से क्या करूंगा, 18 को पाइवोट एलिमेंट मानूंगा और इसको इसके करेक्ट प्लेस पर रखूंगा, यानी कि 18 को ऐसे प्लेस पर रखना है कि इसके राइट हैंड साइड में जितने भी एलिमेंट्स हो सारे इससे बड़े एलिमेंट हो और इसके लेफ्ट हैंड साइड में इससे स्मॉल एलिमेंट हो, केवल इस पार्ट को कंसिडर करूंगा अभी मैं। गॉट इट। तो देखता हूँ 18 के राइट हैंड साइड में बड़ा एलिमेंट होना चाहिए, 25 है, लेफ्ट हैंड साइड में कोई एलिमेंट ही नहीं है इस सब पार्ट में। समझना, पूरे पूरे एरे की बात नहीं कर रहा मैं, केवल इस पार्ट की बात कर रहा हूँ। गॉट इट। तो इसके लेफ्ट हैंड साइड में कोई भी एलिमेंट नहीं है, तो ये बिल्कुल करेक्ट पोजीशन पर यहाँ पर प्लेस्ड है। और ये होने के बाद में 18 अपने प्लेस पर पहुंच गया, अपने करेक्ट प्लेस पर पहुंच गया असेंडिंग ऑर्डर में। नाउ अब देखिए एक ही एलिमेंट बचा अब इस एरे में, जो सब पार्ट था इसका, इसमें एक ही एलिमेंट बचा और एक एलिमेंट हमेशा सॉर्टेड होता है। तो अब आप देख सकते हैं क्या ये एरे अब सॉर्टेड फॉर्म में आ गया है, यस और नो। देखिए 10, 18, 25, 27, 36 and 45। Now this array is sorted. Okay, तो अब आप देख सकते हैं कि हमें कितना कम कंपैरिजन करने की जरूरत पड़ी। ओके, तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, एक एलिमेंट उठा रहे हैं और उसको उसे करेक्ट प्लेस पर पहुंचा रहे हैं, और करेक्ट प्लेस पर पहुंचने के बाद बाकी बचा एक लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट और राइट हैंड साइड वाला पार्ट, उनको मैंने दो सब एरे में या दो सब पार्ट में ब्रेक कर लिया। अब उन अलग अलग पार्ट्स में फिर से सेम प्रोसेस, सेम पार्टीशनिंग की प्रोसेस मैं स्टार्ट कर रहा हूं। तो ये जो एलिमेंट को अपने करेक्ट प्लेस पर रखने का जो फंक्शन है, जो मैं फंक्शन बनाऊंगा, है ना, जो प्रोसेस पूरी बनाऊंगा जो कि एक एलिमेंट को सेलेक्ट करके उसके करेक्ट प्लेस पर रखेगा, उस फंक्शन को मैं नाम देता हूं पार्टीशन। ओके, जो मैंने यहाँ पर एल्गोरिथम के थ्रू मेंशन किया हुआ है। अभी ये पूरी क्विक सॉर्ट की एल्गोरिथम नहीं है मेरे को बस, लेकिन इस पार्टीशन वाला जो पार्ट है, ये जो पार्ट है कि भाई 27 को उसे करेक्ट प्लेस पर रखना, केवल यही सबसे इंपॉर्टेंट काम है। बार बार यही चीज रिपीट हो रही है।
गॉट इट और नॉट इस क्विक सॉर्ट में। तो मैं क्विक सॉर्ट की कंप्लीट एल्गोरिदम इसके बाद मैं आपको मेंशन करूंगा। पहले आप पार्टीशन समझ लीजिए कि पार्टीशन फंक्शन जो है, क्योंकि पार्टीशन फंक्शन क्विक सॉर्ट में अप्लाई होगा, ओके, और बार बार वही अप्लाई होगा रिकर्सिव फंक्शन के थ्रू। गॉट इट। तो मुझे सबसे पहले समझना जरूरी है कि मैं इस, इस एलिमेंट को किस तरीके से इसके करेक्ट प्लेस पर रखूंगा, okay, with the help of this algorithm. तो चेक करते हैं, मैं इसको जरा साफ करता हूं, और जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं इसका प्रोसीजर। तो देखिए पार्टीशन में जो फर्स्ट आपका, अ, स्टेप है वो है set left is equals to back. देखो एक एरे है, एरे का जो स्टार्टिंग पॉइंट है, स्टार्टिंग एंड है, देखिए यहाँ पर मुझे क्या क्या चीज़ें मैंने मेंशन की है। एक एरे है ए और उसका beginning point, starting point B E G, end point और फिर L O C। L O C क्या है, जो भी मैं पाइवोट सेलेक्ट करूंगा, तो यहाँ पर जो मैं पाइवोट सेलेक्ट करूंगा, मतलब फर्स्ट एलिमेंट सेलेक्ट करूंगा, तो देखिए यहाँ पर मेरे को बिगिनिंग यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये चीज़ें गिवन होती है पहले से। अब देखिए सेट करना है मुझे फर्स्ट स्टेप में लेफ्ट is equal to back, तो बिगिनिंग जो है इसको मैं, ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बी ई जी, ये इसका बिगिनिंग पॉइंट है, ये इसका एंड पॉइंट है, ओके। ये क्या सेलेक्ट कर दिया मैंने, लेफ्ट, लेफ्ट, और ये जो एंड पॉइंट है इसको मैं राइट सेट करूंगा, ओके। और इसी पॉइंटर को, इसी को ही मैं L O C beginning point को, देखिए L O C is equals to beginning, और एक फ्लैग रजिस्टर में यहाँ फ्लैग, सॉरी फ्लैग वेरिएबल मैं यहाँ पर यूज करूंगा, फ्लैग वेरिएबल यूज करूंगा, इसको मैंने अभी सेट किया है जीरो, ओके। आगे बढ़ते हैं, सेकंड स्टेप देखिए, repeat step three to six while flag is equal to zero. जब तक फ्लैग जीरो है तब तक मैं स्टेप थ्री से लेकर स्टेप सिक्स तक बार बार रिपीट करता रहूंगा, ओके। चेक करते हैं, स्टेप थ्री पर आते हैं। Repeat while A of L O C is less than is equal to right and L O C does not is equals to, does not is equals to right. समझिएगा इसका मतलब क्या है। मैं यहाँ पर चेक करता हूँ, रिपीट करना है मुझे ए ऑफ एल ओ सी, अब रिपीट क्या करना है, right is equal to right minus one, तो मैं यहाँ पर करता हूँ, देखो A of L O C, A of L O C क्या ट्वेंटी सेवन है, जब तक less than equal to A of right रहेगा, राइट क्या है भाई, एंड वाला एलिमेंट है, देखिए जरा, तो ट्वेंटी सेवन क्या less than is equal to forty five है, हाँ जी है, देखिए A of L O C, A of L O C twenty seven is less than is equals to twenty seven is less than is equals to A of right, A of right is what, देखिए A of right is what forty five, तो ट्वेंटी सेवन लेस देन फोर्टी फाइव है, गॉट इट। तो फिर क्या होगा, right is equals to right minus one, तो ये जो राइट पॉइंटर है ये right pointer right minus one पर सेट हो जाएगा, राइट माइनस वन पर सेट हो गया ये जो राइट था, ओके।
एक वैल्यू एक प्लेस पीछे की तरफ खिसक गया, ये शिफ्ट हो गया। नाउ फिर से हम चेक करेंगे क्या A of LOC is less than equals to A of right है, तो A of LOC 27 less than equals to 27, 25 है, नहीं है, 27 इज ग्रेटर देन 25, ओके नहीं है। तो उस कंडीशन में क्या होगा, इस लूप से हम बाहर आ जाएंगे, इस लूप से हम बाहर आ जाएंगे और बाहर आ जाएंगे तो फिर यहां पर देखिए स्टेप 4 पर आते हैं। अब चेक करते हैं if LOC is equal to right, क्या LOC राइट के बराबर है? LOC क्या है 0 और राइट क्या है 4, तो ये एक दूसरे के बराबर है, नो, तो ये वाला स्टेप नहीं मूव करेगा। एल्स इफ अगर बराबर नहीं है तो क्या होना चाहिए, क्या A of LOC greater than A of right है? क्योंकि देखिए लेस देन वाली कंडीशन पहले ही चेक हो चुकी है, लेस देन तो नहीं है। अब चेक करेंगे या तो इक्वल होगा या फिर ग्रेटर होगा। तो अगर इक्वल हुआ तो मैं फ्लैग को 1 सेट कर देता, इक्वल होता तो क्या होता, अपने राइट प्लेस पर आ जाता ही है, समझ गए ना, राइट प्लेस पर आ जाता ही है। इस प्रोसेस को देखिए, हो सकता है थोड़ा बहुत कंफ्यूजन आपको हो रहा हो क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है पार्टीशन की, लेकिन इसको समझने का सबसे बेस्ट तरीका यही है, आप एग्जाम्पल्स लीजिए और इन स्टेप्स के थ्रू उन पर फॉलो करते जाइए, उनको उनके ऊपर अप्लाई करते जाइए, जो कि मैं अभी कर रहा हूँ। ओके, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स लेने हैं और उन डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स पर बार बार अप्लाई करना है, ठीक है। तो आपको हर एक कंडीशन क्लियर क्लैरिफाई हो जाएगी। जैसे यहाँ पर फ्लैग is equals to 1 कब होगा, किस सिचुएशन में होगा, ओके, ये भी आपको ऐसे केसेस मिल जाएंगे, है ना, क्योंकि अभी सारे के सारे केसेस एक ही एग्जाम्पल में इंक्लूड करना पॉसिबल नहीं होता, काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए LOC राइट के बराबर नहीं है। अब देखिए फिर से वापस आते हैं उसी स्टेप में, LOC राइट के बराबर नहीं है तो फ्लैग इज इक्वल्स टू 1 नहीं होगा, इसके आगे आ जाएंगे हम लोग, आगे आए। Else if A of LOC is greater than is greater A of right है क्या? हाँ जी, A of LOC 27 greater than है 25 से, हाँ जी ये वाली कंडीशन तो हो रही है सेटिस्फाई। इसका मतलब क्या है, फिर क्या करेंगे, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो swap A of LOC with A of right. A of LOC जो भी LOC का एलिमेंट है उसको हम राइट के साथ में स्वैप कर देंगे, यानी 27 को 25 के साथ स्वैप कर देंगे, यहाँ पर 25 एंड देन यहाँ पर 27 फीड कर दिया। गॉट इट। अब चेक करते, अब क्या करते हैं, set LOC is to right. अब मैंने LOC को, ये जो LOC था ये कहाँ पर सेट कर दिया, राइट के पास सेट कर दिया, यहाँ पर LOC now is at right. Okay, now आगे बढ़ते हैं। If flag is equals to 0, क्या फ्लैग 0 हो गया?
यस, फ्लैग जीरो है, है ना। अगर फ्लैग जीरो है तो repeat while A of LOC is greater than equals to A of left. अब मुझे ये चेक करना है कि लेफ्ट हैंड साइड में कोई बड़ा एलिमेंट तो नहीं है। अगर कोई बड़ा एलिमेंट होगा तो मुझे इसको उसके साथ स्वैप करना पड़ेगा। गॉट इट। अभी मैंने क्या किया था, इसमें चेक किया था कि राइट हैंड साइड में कोई छोटा एलिमेंट तो नहीं है, छोटा एलिमेंट था तो उसके साथ स्वैप कर लिया था। अब क्या करूंगा मैं चेक कि क्या लेफ्ट हैंड साइड में कोई एक ऐसा एलिमेंट है जो कि इससे बड़ा है, गेटिंग मी और नॉट, जो कि इससे बड़ा है, है ना। अगर कोई बड़ा एलिमेंट होगा तो वो लेफ्ट हैंड साइड में नहीं होना चाहिए, तो उसके साथ स्वैप कर देंगे हम इसको। ये प्रोसेस बार बार करते रहेंगे। गॉट इट। तो हमने क्या किया, अब नेक्स्ट स्टेप में repeat while A of LOC is greater than equals to A of left. तो मैंने चेक किया A of LOC, A of LOC, देखिए A of LOC 27 is greater than equals to A of left है क्या, ए ऑफ लेफ्ट है 25, हाँ जी ग्रेटर है, है ना। And LOC does not equals to left, set left is equals to left plus one. Okay, तो जब ग्रेटर है 25 is greater than 27 is greater than 25, और एलओसी अभी इक्वल टू लेफ्ट भी नहीं हुई है क्योंकि left is 0 and LOC अभी 4 है। ओके, तो ये दोनों ही कंडीशन फॉलो हो रही हैं, दोनों ही कंडीशन एक साथ फॉलो होनी चाहिए, एंड लगा हुआ है, ध्यान रखना है इस बात का, दोनों ही कंडीशन एक साथ फॉलो होनी चाहिए। अब सेट करेंगे हम left is equal to left plus one, left is equal to left plus one, यानी लेफ्ट को मैं शिफ्ट कर दूंगा कहां पर, लेफ्ट को मैं शिफ्ट कर दूंगा इस प्लेस पर। ओके, लेफ्ट को मैं शिफ्ट कर दूंगा यहां पर, ये यहां पर आ गया लेफ्ट। फिर से मैं ये करता हूं, फिर से चेक करता हूं क्या ए ऑफ एलओसी यानी 27, 27 जो है वो greater than A of left है, ए ऑफ लेफ्ट 10 है, ये 27 है, क्या इससे ग्रेटर है? हाँ जी है, है ना। अगर ग्रेटर है तो फिर क्या होगा, कोई भी इस पर एक्शन नहीं लिया जाएगा। मतलब कि फिर से क्या होगा, यहाँ पर देखिए step set left is equal to left plus one, फिर से लेफ्ट को कहाँ पर सेट कर दिया जाएगा, नेक्स्ट वैल्यू पर, लेफ्ट प्लस वन पर, लेफ्ट प्लस वन यानी यहाँ पर सेट कर दिया गया। ओके, फिर से चेक किया क्या ए ऑफ एलओसी यानी 27 greater than equals to A of left है, तो देखिए 27 36 से ग्रेटर देन है क्या, नहीं है, 27 is less than this 36, यानी ये कंडीशन फॉलो नहीं हुई, ये कंडीशन फॉलो नहीं हुई तो फिर कहाँ आएंगे हम, यहाँ पर आएंगे। फिर चेक करेंगे क्या एलओसी इक्वल्स टू लेफ्ट है, क्या LOC, LOC is equals to left है, नहीं जी LOC is equals to left नहीं है, लेफ्ट 2 है और एलओसी 4 है, तो LOC is equals to left नहीं है, तो ये वाली कंडीशन भी नहीं होगी, मतलब फ्लैग को मुझे, मुझे 1 भी सेट नहीं करना। फिर इसके बाद देखते हैं else if LOC is less than A of left, क्या A of L O C, A of L O C, A of L O C यानी 27 less than is equal to A of left है, क्या 27 36 से छोटा है? हाँ जी छोटा है। ओके, और अगर ये वैल्यू छोटी होगी, ठीक है, तो क्या करेंगे हम लोग, swap A of L O C with A of left. अब ए ऑफ एल ओ सी को ए ऑफ लेफ्ट से स्वैप कर देंगे। देखिए इसने क्या किया इस पूरे प्रोसेस में कि 27 के लेफ्ट में कोई 27 से बड़ा एलिमेंट तो नहीं है, तो देखिए सर्च कर लिया 36। अब इस 36 के साथ इसको हम स्वैप कर देंगे। स्वैप करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हो जाएगा आपका 36, यहाँ पर आ जाएगा 27। गॉट इट। और फिर set L O C is equal to left, और एल ओ सी को कहाँ पर सेट कर देंगे हम, लेफ्ट पर, यानी जो एल ओ सी है ये सेट हो जाएगी इस पोजीशन पर, इस पोजीशन पर एल ओ सी। गॉट इट, ये यहाँ सेट हो गए। इसके बाद देखते हैं, आ, अब ये जो पार्ट है, अब देखो एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग, क्या ये पार्ट अभी कंप्लीट हो गया। तो फ्लैग अभी तक ज़ीरो है, ठीक है ना, फ्लैग अभी तक ज़ीरो है। तो फ्लैग को हम चेक करके फिर से देखेंगे, यहाँ पर आएंगे और चेक करेंगे कि फ्लैग अभी भी क्या है, ज़ीरो है। गॉट इट, अभी तक फ्लैग वन नहीं हुआ है, अभी भी फ्लैग ज़ीरो है। तो फिर से हम स्टेप थ्री से लेके सिक्स तक रिपीट करेंगे। जब रिपीट करेंगे तो स्टेप थ्री देखिए, while A of L O C, A of L O C is less than is equal to A of right. Check करें ना हम लोग, ए ऑफ एल ओ सी यानी कि 27 less than is equal to 36, A of right है, हाँ जी है। तो क्या करेंगे हम लोग, अगर ये इसके इससे लेस देन है तो, तो फिर हम right is equal to right minus one कर देंगे, right is equal to right is equal to right minus one कर देंगे, यानी कि राइट को शिफ्ट कर देंगे हम वापस एक स्टेप पीछे, ये राइट यहां पर आ गया। गॉट इट, राइट यहां पर आ गया। फिर इसके बाद में फिर से चेक करेंगे कि A of L O C, A of L O C यानी 27 है ना, less than is equal to A of right है, less than is equal to A of right है, हाँ जी, ट्वेंटी नो नो सॉरी, अब ये कंडीशन फॉलो नहीं हो रही है, 27 is not less than is equal to 18, ये कंडीशन फॉलो नहीं हो रही है, ये कंडीशन फॉलो नहीं हो रही है। फिर मैं चेक करूंगा क्या L O C does not is equal to right है, एल ओ सी क्या है, 2 है और राइट 3 है, नहीं इसके बराबर नहीं है। ओके, अगर नहीं है तो फिर हम आगे आते हैं नेक्स्ट स्टेप पर, else if A of L O C is greater than A of right, क्या इससे बड़ी है, हाँ जी बड़ी है, ठीक है, ए ऑफ एल ओ सी यानी 27 is greater than 18, A of right, तो फिर क्या करेंगे, swap A of L O C with A of right. अब A of L O C, A of L O C क्या है, 27, 27 को 18 के साथ स्वैप कर देंगे। यहाँ पर मुझे क्या करना था, राइट हैंड साइड में कोई छोटा एलिमेंट नहीं होना चाहिए 27 से, लेकिन था 18 था, 18 को मैंने स्वैप कर दिया।
और यहाँ पर आ जाएगा 27। ओके, और LOC is equals to right, LOC is equals to right, यानी कि LOC कहाँ पर आ गया अब, LOC आ गया अब राइट पर, यहाँ पर LOC। ओके, नाउ आगे बढ़े, नेक्स्ट स्टेप है fifth step, if flag is equals to zero, check किया फ्लैग इज इक्वल्स टू 0 क्या, हाँ जी है फ्लैग इज इक्वल्स टू 0, तो फिर हम क्या करेंगे, repeat while A of LOC is greater than equals to left, A of LOC, A of LOC is greater than equals to left, तो भाई A of LOC greater than है, ठीक है, तो क्या करेंगे हम, left is equals to left plus one, और एक और दूसरी ले लो, दूसरी जो कंडीशन है LOC does not equals to left, ये भी चेक करेंगे, तो देखिए इक्वल नहीं है, LOC 3 है और लेफ्ट 2 है। ओके, तो LOC अगर ये दोनों कंडीशन अप्लाई नहीं, मतलब अप्लाई हो रही हैं, ठीक है, तो क्या करेंगे, left is equals to left plus one shift कर देंगे, यानी कि लेफ्ट को शिफ्ट कर देंगे हम लेफ्ट प्लस वन पर, यहाँ पर एक प्लेस राइट में शिफ्ट कर देंगे, कर दिया। अब फिर से चेक करेंगे A of LOC is less than equals to A of left है क्या, यहाँ पर देखिए ए ऑफ लेफ्ट है क्या, दोनों ही एक ही पॉइंट है, हम्म, तो इक्वल टू वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, plus LOC does not equals to left, लेकिन यहाँ पर LOC equal to left हो गई, ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, और ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी तो फिर इस लूप से हम बाहर आ जाएंगे। इस लूप से बाहर आए सिक्स्थ स्टेप पर, सिक्स्थ स्टेप पर हमने चेक किया if LOC is equals to left, check किया कि LOC क्या लेफ्ट के बराबर है, हाँ जी बराबर है। अगर LOC लेफ्ट के बराबर है तो फ्लैग को क्या सेट कर देंगे, फ्लैग को क्या सेट कर देंगे, 1। अब आपको समझ में आ गया होगा what is the meaning of flag. इस फ्लैग को यहाँ पर क्यों हम लोग 1 सेट कर रहे थे और यहाँ पर क्यों 1 सेट कर रहे थे। ओके, तो जहाँ कहीं भी LOC की वैल्यू, यानी जब भी अपने करेक्ट प्लेस पर पहुंच जाएगा वो पाइवट एलिमेंट, तब फ्लैग की वैल्यू 1 सेट हो जाएगी। गॉट इट? तो देखिएगा ये 27 अपने करेक्ट प्लेस पर आ गया है। 27 के राइट हैंड साइड में दोनों एलिमेंट इससे बड़े हैं, 27 के लेफ्ट हैंड साइड में दोनों तीनों एलिमेंट इससे छोटे हैं। ओके, नाउ तो ये जो पार्टीशन का जो पूरी प्रोसेस थी, इस प्रोसेस में क्या हुआ कि 27 जो मैंने फर्स्ट एलिमेंट यहाँ पर सेलेक्ट किया था, इसको मैंने एक ऐसे प्लेस पर इंसर्ट कर पाया जो कि उसका करेक्ट प्लेस था। और असेंडिंग ऑर्डर में अगर मैं इसको अरेंज कर रहा हूँ तो लेफ्ट हैंड साइड में सारे के सारे स्मॉल एलिमेंट्स होने चाहिए, स्मॉल एलिमेंट्स हैं। राइट हैंड साइड में सारे के सारे उससे बड़े एलिमेंट्स होने चाहिए, उससे बड़े एलिमेंट्स हैं। यानी कि इस प्रोसेस ने पूरे अरे को अब दो पार्ट में ब्रेक कर दिया, एक तो पाइवट एलिमेंट और एक पाइवट के लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट, यानी कि ये पार्ट, ओके, और इसके राइट हैंड साइड वाला पार्ट यानी कि ये पार्ट। गॉट इट? तो यहाँ पर अब फिर वापस से पार्टीशन करूंगा, पार्टीशनिंग में इस सब पार्ट में करूंगा, ओके, इस सब पार्ट में करूंगा। अब ये सब पार्ट कैसे होगा, देखिए ये जो एरे होगा, अब देखो इसी वाले फंक्शन को, अगर इसी वाले फंक्शन को पार्टीशनिंग को पार्टीशन, पार्टीशन को अगर मैं एक एरे ए, है ना, इसकी बिगनिंग क्या है भाई, B A G big, B E G bag, beginning वही सेम है, एंड लेकिन चेंज हो जाएगा। देखिए इस वाले सब पार्ट का एंड क्या हो जाएगा, ये वाला जो एलिमेंट है ये क्या हो जाएगा, एल ओ सी, जहां पर एल ओ सी अभी सेट है ना, L O C minus one हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, L O C minus one हो जाएगा ये, ओके। तो ये वाला जो एरे है जिसका स्टार्टिंग पॉइंट बैग है और ending point L O C minus one है, इस पर मैं अलग से पार्टीशनिंग अप्लाई करूंगा, सेम फंक्शन जो भाई मैंने पूरा प्रोसेस किया पूरे ए के लिए, वही मैं केवल इस पार्ट के लिए अप्लाई करूंगा। दूसरा पार्ट ये रहा, दूसरा पार्ट इसको क्या बोलेंगे, राइट हैंड साइड वाले पार्ट को पार्टीशन, इसमें एरे ए का पार्ट और कहां से कहां तक, इसमें देखिए बिगनिंग, बिगनिंग, अ, चेंज होगी, एंड तो सेम पॉइंट रहेगा, एंड वही रहेगा जो पहले था एरे का, ठीक है। यहाँ बिगनिंग चेंज होगी, बिगनिंग क्या हो जाएगी, L O C plus one, L O C plus one, okay, and end as it is रहेगा, है ना। तो फिर से वही पार्ट करेंगे और हर बार यही प्रोसेस हम अप्लाई करते रहेंगे, बार बार पार्टीशन करते रहेंगे और लेफ्ट हैंड साइड वाले पार्ट पर सब पार्ट पर अप्लाई करेंगे, राइट हैंड साइड वाले सब पार्ट पर अप्लाई करेंगे। कब तक, जब तक कि उनके सब पार्ट में केवल एक एलिमेंट नहीं रह जाता। और उसको चेक करने का तरीका होता है कि ये चेक करते हैं क्या beginning is less than end है, है ना। जब बिगिनिंग इक्वल टू एंड हो जाएगी, जब तक लेस देन एंड रहेगी तब तक आपके एक से ज़्यादा एलिमेंट रहेंगे। जिस वक्त बिगिनिंग आपका एंड के बराबर हो जाएगा, यानी कि उस सब पार्ट में, उस सब पार्ट में उसका बिगिनिंग पॉइंट और एंड पॉइंट दोनों ही एक ही प्लेस पर आ जाएंगे। तो इसका मतलब क्या है कि उस, अ, अरे में केवल एक ही एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा, अ, ऑर्गेनाइज्ड वे में लिखकर बताता हूँ कि क्विक सॉर्ट की पूरी प्रोसेस हम कैसे अप्लाई करेंगे। इसके लिए मुझे ये जो पार्टीशन वाला पार्ट है साफ करना पड़ेगा। होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा पार्टीशन वाला पार्ट। मैं आपको कमेंट्स में कुछ और एग्जांपल्स दूंगा जो आप अपने आप से अप्लाई कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं एक बार क्विक सॉर्ट की, बिकॉज आपने अगर एक दो और एग्जाम्पल्स को अप्लाई करके नहीं देखा तो आपको ये बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। इसलिए बार बार अप्लाई करिए और बार बार चेक करिए डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल पे अप्लाई करके। ओके, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्विक सॉर्ट के एल्गोरिथम लिखता हूं, मुझे इसको साफ करना पड़ेगा। तो देखते हैं कि अब क्विक सॉर्ट की जो एल्गोरिथम है उसको हम कैसे ब्रीफ करते हैं। देखिए ये पार्टीशन जो है एक इसका सब पार्ट था इस एल्गोरिथम का। और एक और बात समझ लीजिए, यहाँ पर क्विक सॉर्ट की जो एल्गोरिथम लिखी हुई है ये रिकर्सिव एल्गोरिथम है। रिकर्सिव एल्गोरिथम कौन सी एल्गोरिथम होती है जिसमें एक फंक्शन खुद को ही उस फंक्शन के अंदर कॉल करता है। गॉट इट? तो यहाँ पर देखिए क्विक सॉर्ट ए एरे, उस एरे के बिगिनिंग पॉइंट बी बैग और उसका जो एंडिंग पॉइंट है दैट इज एंड. ओके, तो यहाँ पर देखिए हर बार ये चेक होगा क्विक सॉर्ट अप्लाई करने से पहले क्या beginning is less than end है। इसका मतलब क्या है कि क्या इसमें जो बिगिनिंग स्टार्टिंग पॉइंट है, स्टार्टिंग पॉइंट जीरो, क्या वो लेस देन एंड है, है ना। तो आपको समझ में आ रहा होगा ये तब तक लेस देन एंड रहेगा जब तक कि एरे में दो या दो से ज्यादा एलिमेंट रहेंगे। अगर किसी भी एरे में एक एलिमेंट होता है तो beginning will be equal to end. यानी कि ये जो कंडीशन है ये चेक कर रही है कि क्या कोई ऐसा एरे तो नहीं है ये जिसको मैं सॉर्ट करने जा रहा हूँ जिसमें केवल एक ही एलिमेंट है, क्योंकि उसको सॉर्ट करने की जरूरत नहीं है। अगर एक से ज्यादा एलिमेंट है तभी ये अप्लाई होगी। ओके, तो सबसे पहला काम क्या होगा, कॉल पार्टीशन। मैं इस पार्टीशन एल्गोरिथम को जो मैंने आपको समझाई थी, यानी पहले एलिमेंट को लेके मैं उसके करेक्ट प्लेस पर रखूंगा। ओके, पार्टीशन अप्लाई किया मैंने। ऐसे पार्टीशन कर, दे, कर देने से वो जो पूरा एरे था वो दो पार्ट में ब्रेक हो गया। देखिए लेफ्ट पार्ट और राइट पार्ट, ठीक है, लेफ्ट पार्ट और राइट पार्ट। अब फिर से लेफ्ट पार्ट में फिर से सेम प्रोसेस क्विक सॉर्ट की, क्योंकि मुझे चेक भी करना होगा। देखो क्विक सॉर्ट को लिख रहा हूँ, पार्टीशन को नहीं लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर, क्योंकि मुझे ये चेक भी करना पड़ेगा कि क्या उसमें एक से ज्यादा एलिमेंट है, है ना। तो वो कौन कंडीशन चेक कर रही है, beginning is less than end. Okay, फिर उसके बाद में मैं पार्टीशन, इस वाले एलिमेंट को पार्टीशन करूंगा। ये जो पार्ट है सब पार्ट लेफ्ट साइड वाला, देखो देखो लेफ्ट साइड वाला कैसे करना है आपको, क्विक सॉर्ट अप्लाई करना लेफ्ट हैंड साइड वाले एरे पर। तो ए लेफ्ट हैंड साइड वाले एरे का देखिए ये बैग हो गया है ना, बिगिनिंग स्टार्टिंग पॉइंट, और इसका एंडिंग पॉइंट क्या है, एलओसी माइनस वन।
L O C minus one है, गॉट इट। नेक्स्ट फिर कॉल क्विक सॉर्ट। अब राइट हैंड साइड में जो सब पार्ट है इस पर भी मुझे सेम प्रोसेस अप्लाई करनी है, सेम प्रोसेस अप्लाई करनी है, यानी कि मुझे फिर से इस पर वही प्रोसेस लगानी होगी क्विक सॉर्ट। और कौन सा कौन सा एरे, ए, इसकी बिगिनिंग देखिए चेंज होगी, मैंने जैसे पहले भी समझाया था आपको, बिगिनिंग इसकी क्या हो जाएगी, ये एलओसी है, एलओसी प्लस वन हो जाएगी बिगिनिंग, एंड सेम रहेगा। तो देखिए एलओसी प्लस वन और एंड, तो बिगिनिंग क्या होगा इसकी, LOC plus one and same रहा। यहाँ पर जो राइट लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट था उसमें बिगिनिंग सेम थी और एंड एलओसी माइनस वन हो गया था, गॉट इट। तो सेम प्रोसेस फिर से अप्लाई करेंगे, फिर से जाएंगे, देखिए फिर से गए इसमें, तो चेक होगा पाया तो beginning is less than end है या नहीं है, यानी कि ये जो ये जो पार्ट है इसका एलो बिगिनिंग इसकी less than LOC minus one है या नहीं है, इससे मुझे पता चल जाएगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसमें केवल एक ही एलिमेंट है। फिर उसके बाद फिर से सेम प्रोसीजर मैंने बताया था ना, इन सब पार्ट में सेम प्रोसीजर मैंने इस बड़े पार्ट के लिए किया, वही मुझे अप्लाई करना है। यानी बार बार रिकर्जन के थ्रू मैं एक ही फंक्शन को इसमें कॉल कर रहा हूँ क्विक सॉर्ट को, ओके। और ऐसे करते करते कब तक चलेगा ये, जब तक कि इसमें केवल एक ही एलिमेंट नहीं बचता। जैसे ही एक एलिमेंट बचेगा ये प्रोसेस ब्रेक हो जाएगी, यानी कि मेरे सारे एलिमेंट इस इस एरे के सारे एलिमेंट्स क्या हो जाएंगे, सॉर्ट हो जाएंगे, गॉट इट। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं क्विक सॉर्ट, ओके। तो इसको मैं बार बार एक्सप्लेन करता हूं एक बार और हो जाएंगे, ओके। तो अब इस प्रोसेस को इस प्रोसेस को मैं दोबारा से, अब देखिए मैंने एक पार्टीशन वाला जो फंक्शन था वो मैंने आपको अप्लाई करके बता दिया था, ओके। एक पार्टीशन वाला जो पार्ट था वो मैंने अप्लाई करके बता दिया था। अब मैं इसको आगे फॉरवर्ड करता हूँ, है ना, इस पूरी एल्गोरिथम को आगे फॉरवर्ड करता हूँ और इस एरे को हम सॉर्ट करते हैं, ओके। तो यहाँ पर हमारे पास जो वैल्यूज थी वो क्या क्या थी, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि हम कहाँ पर थे तो फिर से बैक करिए, ओके, और वहाँ तक समझिए कि मैंने कहाँ तक पढ़ा दिया था इसको, क्योंकि मुझे ये एल्गोरिथम में इंक्लूड करनी ज़रूरी थी पार्टीशन के लिए। तो यहाँ पर हम लोग आए तो कुछ ये सिचुएशन थी उस टाइम पर जब मैंने केवल एक एलिमेंट यानी पाइवोट एलिमेंट 27 को मैंने उसके करेक्ट प्लेस पर रखा था। अब मैं दोबारा से इस लेफ्ट हैंड साइड वाले पार्ट पर सेम प्रोसीजर करूंगा, यानी कि मैं क्या करूंगा, 25 को मैंने पाइवोट एलिमेंट लिया, इस लेफ्ट हैंड साइड वाले की पार्ट कर, पार्ट की बात करते हैं, इस पर मुझे दोबारा से क्विक सॉर्ट लगाना है ना, देखिए दोबारा से क्विक सॉर्ट अप्लाई करना लेफ्ट हैंड साइड वाले पे। तो मैंने चेक किया क्या beginning is less than end है। अब देखिए इसकी बिगिनिंग क्या है, बिगिनिंग ये हो गई, एंड टू हो गया। तो देखिए zero is less than two है, हाँ जी है, और है तो यानी इसमें एक दो से ज़्यादा एलिमेंट है, दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट है, दो से ज़्यादा एलिमेंट है, तो इसका मतलब क्या हो गया, इस पर मैं ये सेम प्रोसेस अप्लाई करूंगा। तो अब फिर से कॉल करूंगा partition A comma B E G comma end and L O C. फिर से मैं सेम प्रोसीजर यहाँ पर फॉलो करूँगा, यानी पार्टीशनिंग का। अब मैं 25 को उठाऊँगा, उसके करेक्ट प्लेस पर रखूँगा। ओके, तो मैं बार मैं दोबारा से वो पार्टीशन वाला पार्ट जो है आपको एक्सप्लेन नहीं करता, मैं सिर्फ इसको एक करेक्ट पोजीशन पर रख देता हूँ जहाँ पर सारे के सारे छोटे एलिमेंट्स इसके लेफ्ट हैंड साइड में होंगे और सारे के सारे बड़े एलिमेंट इसके राइट हैंड साइड में होंगे। ओके, तो यहाँ पर मैंने चेक करना स्टार्ट किया, 25, 25 को मैंने 10 से चेक किया कि इसे बड़ा है कि हाँ जी बड़ा है, तो क्या होगा, इसको इसको मैं सेट कर दूंगा, यहाँ पर स्वैप कर दूंगा 10 को 25 के साथ में, और एल ओ सी यहाँ पे आ जाएगा। अब फिर मैं इसको चेक करूँगा राइट हैंड साइड वाले से, ठीक है, तो फिर इससे चेक इससे चेक किया मैंने 18 से बड़ा है तो ये 18 भी इसके लेफ्ट में आना चाहिए था, इसका स्वैप हो गया और यहाँ पर आ गया 25। आप दोबारा से इस पूरे पार्ट में यही प्रोसेस, पार्टीशन वाला प्रोसेस एक बार और प्रैक्टिस कर सकते हैं अप्लाई करके, ठीक है। तो देखिए ये आपका लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट जब मैंने इसमें अप्लाई किया तो ये कुछ इस तरीके से आपके पास आ गया। गॉट इट। अब मुझे अब इस इस पूरे लेफ्ट हैंड साइड वाले पार्ट में इसके दो पार्ट हो गए, एक लेफ्ट राइट हैंड साइड में तो कुछ रहा ही नहीं इस पार्ट में, एक लेफ्ट हैंड वाला सब पार्ट बच रहा है, है ना। अब देखिए साथ में ही मैं इस पर और अप्लाई कर दूं सेम प्रोसेस। अब देखिए इसमें पाइवट एलिमेंट मैं 36 लूंगा और 36 को कंपेयर करूंगा मैं 45 से, तो 36 is less than 45, तो आप ये समझ सकते हैं इसमें जो पार्टीशनिंग की प्रोसेस होगी तो 36 अपने करेक्ट प्लेस पर रखा हुआ है, 36 अपने करेक्ट प्लेस पे रखा हुआ है। अब देखिए पार्टीशन क्या होगा, केवल एक एलिमेंट। अब यहाँ पर देखिए इसका बिगिनिंग और स्टार्टिंग पॉइंट, इसका बिगिनिंग पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट दोनों सेम हो गए, लेस देन तो नहीं है, तो इस पर ये क्विक सॉर्ट अप्लाई नहीं होगा, इस पर क्विक सॉर्ट अप्लाई नहीं होगा क्योंकि इसमें एक ही एलिमेंट बच रहा है इस एरे में या इस सब पार्ट में। फिर आप वापस आते हैं हम लोग इस इस वाले सब पार्ट में जो मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ था, इसमें फिर से टेन को उठाते हैं, पाइवोट एलिमेंट चेक करते हैं क्या ये अपने करेक्ट प्लेस पर है। तो देखिए टेन के राइट हैंड साइड में 18 होना, मतलब इससे ग्रेटर एलिमेंट होना चाहिए, यानी 18 है, ग्रेटर है इससे, यानी ये अपने करेक्ट प्लेस पर है। इसका मतलब ये भी अब इसके राइट हैंड साइड में कुछ भी नहीं है, अब केवल क्या बचा, ये वाला एलिमेंट, ये वाला एरे। ओके, और इस एरे में आप देखेंगे कि केवल एक ही एलिमेंट है, यानी इसकी बिगिनिंग और एंड दोनों ही एक ही है, सेम है, इक्वल है। ओके, तो इसका मतलब क्या हो गया कि अब इस पर ये प्रोसेस अप्लाई नहीं होगी। और आप देख भी सकते हो कि ये आपका जो एरे आपके पास दिख रहा है that is a sorted array. Okay, तो ये सेम प्रोसेस रिकर्सिव मेथड की हेल्प से मैं बार बार अप्लाई करता चला गया, ठीक है, और आपको एक सॉर्टेड एरे यहाँ पर मिल गया। ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स एल्गोरिदम है तो आपको बार बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ये मैंने काफ़ी बार आपको रिपीट किया बीच में, है ना। मैंने कमेंट बॉक्स में भी आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, ठीक है, वो एग्जाम्पल्स आप अप्लाई करके देख सकते हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस हो पाए। अब देखते हैं हम कि क्विक सॉर्ट का परफॉर्मेंस कैसा है, यानी उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कैसे वेरी करती है और कितनी होती है। तो देखिए हम तीन केसेस लेंगे, best case, average case and worst case. Best case में इसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो O of N log N होती है, ओके, जो कि काफ़ी बेटर है बाकी, बाकी जो आपने एल्गोरिथम पढ़ी है bubble sort, insertion sort and selection sort से, ओके, इन तीनों, इन तीनों एल्गोरिथम से काफ़ी बेटर है। एवरेज केस में भी ये O of N log N complexity show करता है। और वर्स्ट केस में, वर्स्ट केस कब होता है इसका, जब असेंडिंग, जब आपका एरे या तो असेंडिंग ऑर्डर में हो या डिसेंडिंग ऑर्डर में हो। आप कहेंगे सर ये असेंडिंग ऑर्डर में अगर ऑलरेडी सॉर्टेड है तो वर्स्ट केस कैसे हो गया? एक्चुअली प्रॉब्लम ये है, इसमें पाइवोट एलिमेंट सेलेक्ट किया जाता है और उसको उसे करेक्ट प्लेस पर रखा जाता है, ठीक है। तो मुझे, मेरी एक मजबूरी है, आप एक काम करिएगा, एक ऐसा एग्जाम्पल लेकर आप उस पर अप्लाई करके देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि कंपैरिजन उतने ही करने पड़ रहे हैं, हर कंपैरिजन करना पड़ता है हमें असेंडिंग ऑर्डर में भी अगर सेट है तो, ठीक है ना, सारे प्रोसेस करना पड़ेगा, यानी बहुत सारे स्टेप्स आ जाते हैं और टाइम कंजम्पशन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है ना। तो वर्स्ट केस में भी क्या होता है इसका, वर्स्ट केस में जो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी होती है ओ ऑफ एन स्क्वायर हो जाती है, ओ ऑफ एन स्क्वायर हो जाती है, ठीक है। और इसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो इस बात पर भी डिपेंड करती है कि हम पाइवोट कौन सा सेलेक्ट कर रहे हैं, पाइवोट एलिमेंट जो हम सेलेक्ट कर रहे थे वो कौन सा एलिमेंट सेलेक्ट कर रहे हैं। ये सारे के सारे केसेस तब हैं जब हम लोग पाइवोट कहाँ पर सेट करेंगे, पाइवोट एलिमेंट सबसे एंडिंग वाला पॉइंट यानी कि बिगनिंग को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। अगर हम पाइवोट को रैंडमली सेलेक्ट करते हैं, अगर हम पाइवोट को ध्यान से समझना, रैंडमली सेलेक्ट करते हैं तो in all cases if pivot is selected randomly then, then in all cases, in all cases जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी that will be O N log N. Hope आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अभी भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Okay, thank you very much.